हेलों वेलकुम बेक तो अल्डियर स्टूडिंस वालकुम टू करियर प्लानेट मेरा नाम शेली गुरवानी आपकी केमिस्ट्री टीचर और हम चैप्टर पढ़ रहे है रासायनिक बंद आनविक सरचना केमिकल बांडिंग आज का टॉपिक है बहुत इंट्रेस्टिंग मॉल केलर आर्बिटल यहांनुकाक्षक सिधान नोग काथन में खटम होना भात लंबी धिएह मालीकाल आर्बिटल थेरी तो अमनेगे मालीकिलर आर्बिटल थेरी वहन रधी अथाएग जाएक़ आई तो फॉर्स और तो इस थेरी वह प्रपोजड पान्ट यहां सिधान्थ प् हंट और बुली कन द्वारा दीया गया था है हन और भुली कन कहता है ठीक है। क्रेडिट देते भी मुली कंद द्वारा दिया गया था नौ क्या कहती है यह थीरी यह बता दो थोड़ो क्या कहता है अडू कक्षक सिद्धान्त क्या कहता है तो यह अभी आपने जो वैस्पर थेरी वगदर दीए थोड़ी सी प्राब्लम से अडू बताओ संग्रंड से आपने कंपॉंड बना लिए को कुछ एक ड्रॉबैक्स है वह हमें थोड़े यहां पर डिसक्स करने लाइक अडू कक्षक सिद्धान्त का मानना है कि पर्मानू कक्षक अटाओमिक ओर्बिटल मतलब वनने से और वनने से वीच में अतिवयापन होगा बिलकुल पर्मानू कक्षक प्लस पर्मानू कक्षक मिलके क्या बनेगा तो हम गहेंगे अनू कक्षक पर्मानू कक्षक दोनों के वीच में अतिवयापन होगा और बनेगा क्या तो हम तो आप कहना चाहरे हो, कि भी Atomic Orbital, परमानु कक्षक, ए हो Atomic Orbital, फिर Atomic Orbital, और आंसर क्या है, तो हम गएंगे, आंसर है Molecular Orbital, तो यह तो पहले भी बढ़ाता हूंने, है ना, लेकिन यह थियरी का मानना है, कि परमानु कक्षक, जो है, भी कक्षक क्या होता है, इलेक्ट्रोन पाई जाने की संभावना, कक्षक क्या था, इलेक्ट्रोन पाई जाने की संभावना, जिसको हमने साई, बाद में साई स्कोर से दिनोड किया था, ठीके, तो हमने कहा था, कि यह तो वेव फॉर्म है, इलेक्ट्रोन पाई जाने की संभावना, पॉसिबिलिटी एलेक्ट्रो और तरंगों के अतीव्यापन से एगा तो हम कहें इनकी के अतीव्यापन से बनेगा अनुकर्षक molecular orbital अनुकक्षक बनता है अब आप परवानों कक्षक को क्या मानलों वेव अब तुम कोगे ठीक है तरंग मानले ताहूं तुम तरंग मतलब समझे ना तुम अगर मैं वेव की बात करूं तुम कोगे ना वेव में तो भई क्रिस्ट और ट्रफ है कि ने वेव में यह श्रंग हो मतलब इनर से भी किस्टाइज से भी किस्टाइज से भी ओन एधर से भी श्रंग शरंग याँ दर श्रंगाए जार्श जर्श टर्थ ईद्स i पोशी भी अतिकरण विश्म पोशी ऐसा कुछ था है ना मतलब समान कला में अतिव्या पे तो हुआ हो या फिर विपरित एक यू आ रहा है और यू आ रहा है तो फिर तो कैसे चलेगा टॉक गएंगे आपने का परमानुक अक्षक मिलके अनुक अक्षक बनाएंगे तो पहले पहले उनुक अक्षक परमानुक अक्षक का सही हो जनरे तो वह के अंतर की हो गया मान लेते हैं लेकिन यह तो अपने बताया इह अक ही ना है तो हम गही है तो आष requisète वे यहां न सक्षक मिलेगा तो दो तरीके हैं ओक्तिंगी तो तो तरीके है अब देखो, MOT, Molecular Orbital Theory, तो Molecular Orbital Theory परमानु कक्षकों के अतिवयापन पर अथारित है, ठीक है, बढ़ाता हम दे, फिर इस सिधान के अनुसार परमानु कक्षक अतिवयापन करके, अनु कक्षक बनाते हैं, ये भी ठीक है, परमानु कक्षक अपनी पहचान खो देते हैं, वेलेंस बॉर्ण थेरे में बढ़ादा नहीं, परमानु कक्षक अपनी पहचान बनाए रखते हैं, क्योंकि आपसे बाहतम गोश को यतिरापित करा हैं, यह रहा है नहीं, सारे ही मिक्स हो जाएगे, जितने भी कक्षक है, सब के सब क्या हो जाएगे, अतिव व्यापित हो जा तो परमानु कक्षक अपनी पहचान बनाए रखते हैं, परमानु ही अपनी पहचान बनाए रखते हैं, अब यह रहा है कि नहीं, सब मिक्स हो गया, अब कुछ नया ही बना, परमानु कक्षक एक केंद्र की होता है, क्योंकि इसमें एक नाविक है, अब यह कह रहा है, क्यों मरेकर नों किचार वर घुम रहे है ठीक है अब पर्माणों कक्षक को का रेखय सहीं तो अगर पर्माणों कक्षक को तरंग पलन वेव के फॉंक्शन की फॉंक्शं की फॉंक्शन की फॉंक्श में inडिकेट करहूं तो दो पॉसिबिटी हैं है ना अतिक राधी अस प्रकार से संब्भाई positive नेगा विप्रित बंदी अनुकक्षक, कैसे तो देख लेते, देखो, पर्मानुकक्षकों का दनात्मक अतिव्यापन, जब अतिव्यापन करने वाली दोनों तरंगे समान कला में हो, मतलब मैंने मानलिया कि में पास एक पर्मानु है A, है ना, और एक पर्मानुकक्षक हो गय यह प्लस मान लिया, यह माइनस, यह प्लस और यह माइनस, ठीक है, तो यह पहला फर्मानु है, इसको मिनने नाम दे दिया, साइ ए, साइ मतले यह पाइने की संभाव ना, फिर हम दे बादने साइ स्क्वायर कर दिया था, तो एक बार इसको साइ ए से डिनोट किये, है ना, और दूसरा यह, साइ भी, ठीक, यह भी ब्लस माइनस, ब्लस माइनस, ठीक, अब यह दोनों मिक्स होंगे, तो समान कला मैं यह इससे मिक्स हो जाएगा, इससे मिक्स हो जाएगा, दोनों मिक्स होंगे, है ना, तो मेरे पास जो नया कक्षक बन रहा है, वो तो कुछ ऐसा बनेगा, है ना, साइ इक्वर्स टू, साइ ए, प्लस साइ भी, ठीक, यह अंतर नाभी के दूरी, इसको ऐसे समझ लेता है, देख होना को, तो हम साइ स्क्वार से लेखते थे थे ना, तो अब मिला लो, तो साइ स्क्वार अभी क्या होगा, साइ ए, प्लस साइ भी, पहले वो दोनों मिले, तो साइ ए, प्लस साइ भी, और उसका स्क्वार कर दो, तो साइ ए, साइ स्क्वार अभी, प्लस साइ स्क्वार अभ पर जोड़ो, तो होगा कि नहीं, पहले दोनों मिक्स होते हैं, अब मुझे देखने, इलेक्ट्रोन पाये जाने की संभावना कहा है, तो साई A प्लस B का होल स्क्वार करना है, तो मैं गूँगी ये चीज तो में पास एक्स्ट्राइ, इलेक्ट्रोन पाये जाने की प्राइक्ता, इन दोनों की सिंगल प्राइक्ता से तो मुझे ज़्यादा मिल रही, है ना, तो ये कह रहा है, ये जो ज़्यादा मिल रहा है, देखो, ये आपका साई स्क्वार A, ये पहला का अक्षा, है ना, इसको, देखो, ये आपका क्या था ही आपका साइ स्क्वेड ए था है ना और ये क्या है देखो ये साइ स्क्वेड भी था लेकिन जब मिलने की बात करी तो देखो ये जो एरिया दिख रहा है ना приход है ना ये साइ स्क्वेड is तो हम कहेंगे कि इस बार ठीक है इस बार इलेक्ट्रोन पाए जाने की प्राइकता थोड़ी जादा है कितनी जादा है तो ये 2 साई ए भी जादा है है ना और ये 2 साई ए भी मतलब दोनों के नाविकों के बीच में इसका नाविक बीच में इलेक्ट्रोन मिलने के चांसस के है दोनों के जादा है है ना तो साई स्क्वेर ए और साई स्क्वेर बी मतलब एक अक्षक में और बी कक्षक में इलेक्ट्रोन पाए जाने की संभावना साई स्क्वेर बी मतलब अब यह मिक्स हो गए तो मिक्स हो गए तो परमाणों कक्षक से क्या मनगा अणू कक्षक तो अणू कख्षक में electron गनत्व पाये जाने की संभा होना तो साइ स्क्वाइर एबी का मान साइ स्क्वाइर एंडिविज्वल साइ स्क्वाइर बी इंडिविज्वल मिक्स होने के बाद में 2 साइ एबी एक्स्ट्रा है अतह, दोनों परमानों के नाभिकों के मध्य, इलेक्ट्रोन पाए जाने का घनत्व या प्राइक्ता अधिक्तम है। है ना, बंदी और विप्रित बंदी कक्षक में फरक क्या है। इस प्रकार जो कक्षक बना, इसको बोलते बंदी अनुकक्षक। है ना, तरंगों के धनात्मक अतिव्यापन से जो अनुकक्षक बना, इसको बोलते है BMO, Bonding Molecular Orbital, बंदी अनुकक्षक। यह परमानुकक्षक तो रहा नहीं, क्या बना, अनुकक्षक। तो अनुकक्षक में, बंदी अनुकक्षक में, इलेक्ट्रोन पाए जाने की संभावना, दोनों जो इंडिविज्वल नाभिक्ते, उनके बीच में ज़्यादा होती है। अई बात समझें। किती ज़्यादा होती है, तो टू साइए भी एक्स्ट्रा है। इतनी बात क्लियर है, ठीके, अब बात करें, विपरित दिशा में अतिव्यापन करें, है न परमानों कक्षकों का रिनात्मक अतिव्यापन, मतलब तो मैं कहूंगे देखो, एक तरंग तो ऐसे आ रही है, ठीके, इसको मैंने मान लिए साइए, ठीके, ये प्लस माइनस कर ल दो, इसको मैंने मान लिए साइ भी, तौब ये मिक्स कर, तो बहुत ओके, जैगे, ये तो अपर जाएगा, ये नीचे रह जाएगा, फिर ओपर जाएगा, ये थी तो कुछ एसा हो रहा है, नया जो बन रहा है, है ना, ये ऐसा, इसको हम बलेंगे, साइ स्टार, विपरित बंदी अनों कख्षा जो कि साई ए और साई बी की नेगेटिव अवरलापिंग रिणातमक अतिव्यापन से फ्राप्त होता है विश्ली वारत धनातमक अतिव्यापन से था फिर हम गएंगे वियाब साई क्यों लेक्टर वायाने के सम्मावना तो साइट स्क्वेर है तो मावना कम हो गी क्योंकि इस वार तुमारे पास मैंने समय है यह मैनस फिगा होल स्कवार करना ठीक जो मेंगे नेको यह हमारा पहला आणू पर मानूक शक्षा था सई स्क्वेर और यह मिक्स कर दिया मैंने से स्कुइर इस तरव ना दिया क्योंकि विप्रित कला में बो इस कि वहार में कहों साइ स्टार AB का स्क्वाईर बताओं तो तुम साइए मैनस साइभी का हुल स्क्वाईर तो A, B, K . साइख24owe B मैनस 2 です2eb तो इसबर एलेक्ट्रॉन पarta जाने की संभावन दोनो नाभिकों के बίच ön Algum कि दिनी कम हो गई टू साई एबी जो है वो कम हो गई यानि दोनों परवानों के नाभिकों के मध्य इलेक्ट्रोन गनत्व पाये जाने की प्राहिता कम है मतलब विपरिद बंदियानों कक्षक में इलेक्ट्रोन मिलेंगे तो सही में इलेक्ट्रोन है तो मिलेंगे लेकिन दो एंसे दूर्भग है तो बंदी में इन दूरों के बीच महीं इंसे दूरों भग तो बंदी में दूरों आप में दूरों बने में जलूर उनका मानना है परमाणू कक्षक आपस में मिलके अणू कक्षक बनाते हैं ठीक है कक्षक को तुम मानलो तरंग तो परमाणू कक्षक तरंगों के अतिव्यापन से अणू कक्षक बनता है तो परमाणू कक्षक परमाणू तो एक था है ना तो एक नाविक और चलावतफ से लह रेक्तRO तो परमाणुकक्षक में एक नाविक मतल cafeter to de engineered लेकिन अनुकक्षक में मिक्स होने के बाद में नाविकों की संक्या एक से ज्यादा हो घग है तो वह बहू केंदर की ठेक हैं, परमाणुकक्षक अ Carrie영 land mixt होने के बाद में Geometry थोड़ी difficult हो जाती है, जटल हो जाती है Now, यह concept भाना के लिए है, अच्छा ठीक है, परमानुकक्षक अतिव्यापित करेंगे, अनुकक्षक बनाएंगे अब इस थेरी का मानना है, अगर एक लिए अनुकक्षक बन गया, तो परमानुकक्षक की खुद की पहचान खतम होगी खुद की कोई आइडेंटिटी नहीं है, वो completely mixed होता है, इसा नहीं है खली बायतमकुष को मिला दिया बायतमकुष की एलेक्ट्रोन जो साजा कर रहे है, वो मिल गया, ऐसा नहीं है, सब को मिलना पड़ेगा चाहिए ब्रावा कक्षक है, खाली है, दोनों मिल के नया हो गया, और दो नये मनेंगे, दो तरीके हैं मिलने के ठीक है, तो यह Monocentric है, क्योंकि एक ना भीक से संबंदित है, वो Polycentric है, क्योंकि एक से ज्याधा Nucleus से रिलेक्ट्टिड है, है ना फिर हम बात करते हैं, परमानु कक्षकों कर रेखिय सईयोग, तो हम कह reactor हैं कि वह दोनों कक्षकों को स्स एसमान कलां में मिलती है शंग से शंग मिलता है गर्द से घर्ट मिलता है तो इस प्रकार का कक्ष बनता है साही इसे हम बोलते हैं बंदी अनौ कक्षक Morning, Molecular, Orbital, Bandi, Anu, Kakshak आप इसको BMO लिखो ठीक है, कोई दिकत नहीं है तो एक तरीका तो ये था फिर आम कहेंगे Si नहीं, Electron बाय जानी की संभावना को हम Si Square से दर्शाते हैं तो Si Square मतलब अब मुझे तो Bandi, Anu, Kakshak बताना है तो दोनों के मिलने की बाद में Square करो, तो Si A B चाहिए मुझे तो Si A B क्या होगा Si A प्लस Si B Square चाहिए, तो Si A B का Square चाहिए, तो Si A प्लस Si B का Square, पहले जोड़ो, फिर Square करो क्योंकि Anu, Kakshak का निर्मान तरंग कलाओं के मिलने से बनता है Electron फलन के, या तरंग फलन के मिलने से बनता है, ठीक है तो हम गएंगे, ये 2 Si A B extra होगा तो ये 2 Si A B मतले, उलेक्टरोन पाए जाने की जो संभावना है, ये दोनों नाविकों के बीच में जादा हो गई, ठीक है तो हम गएंगे, Si Square है, Si Square भी इंडिविजवल था, अकेले पर्मानों से रिलिटेड था, लेकिन Si A B का Square अनुक अक्षक में इलेक्टरोन पाए जाने की संभावना है, और ये इंडिविजवल से 2 Si A B extra है, यानि दोनों पर्मानों के नाविकों के मध्य, इलेक्टरोन गनत्व पाए जाने की प्राइकता जादा है ठीक है, कही दिक्कत है, तो जब धनात्म कतिवयापन होगा तो हम बीच में इलेक्टरोन डेंसिटी जादा बता देते हैं और जब रिनात्म कतिव्यापन होगा, तो बीच में लेक्ट्रोन डेंसेटी कम बता देंगे, साइड में थोड़े ज्यादा बता देंगे, ऐसे, ठीके, सिमिलरली, अब हम इनके रिनात्म कतिव्यापन की बात करते हैं, तो एक तरंग फलन जो है, उसका श्रंग आ रहा है, त दूसरी का आ रहा है, घरता रहा है, तो हम गहेंगे, जब विप्रित कला में हैं, तो तरंगों के रिनात्म कतिव्यापन से, तो रिनात्म कतिव्यापन से, साइस्टार, साइस्टार को हमने नाम दिया है, विप्रित बंदी अनुकक्षक, एंटी बॉंडिंग मॉलिक्यलर और्वेटल ठीक तो पेले कyammenının एइस करो फिर स्क्वेर करो क्योंकि तरंगे तो फिर होस्ट अन Tucson को क्में socio-e rep马ें कुैंट ठीक तो दिकरती क्या है है इस तो यह हो जाएगा आपके पास इस तरह से साइस्क्राइं और दो साइ एका स्क्वेर, प्लस साइ बी का स्क्वेर, मैंनस टू साइ एका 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 स्क्वेर, म अब मान लो कि अगर जिम्हिए घॉनकी चाहत परेवबिन घरना है तुम्हेता तो किक रभिस कश्थ Katy है या सबसे पहले हम इस पहले हमारे नेलिच फेर्ले अद्पी अर्जर स्काथ हमारे पैस से और भिटल है ठीक है तो मैं लो अब तुमको यह ककशक यह तो यह नाविक अब मैं तरंग मान रही हूं ने स्कों तो मैंने यह लिग दिया प्लस और यह भी नाविक और यह मैने क्या लिख दिया प्लस है ना यह s is orbital हे यह और गोलाय करह रोतह तरंग रूप में मान। यह भी क्या है एश ठीक है अब कक्षकों का मिलना है फिलाल में कह रही हूँ कि नहीं भी positive overlapping धनात्मक अतिव्यापन तो तो होगे धनात्मक अतिव्यापन तो क्या बनेगा बंदी अनुकक्षक बनेगा है ना यह anath Oprah tic festival इस संफ ए कि अगर आया तो इस तरोंग आया तो इस तर ने लेन पद हिए योई न्यर्वट ही दो तरीके इस मिक्षप होंगे है ना शरंग से शरंग और शरंग से गर पाउजिव र्लैपंग और से बटेज़ लूट है चोईस तो है धनात्म गतिवे आपन, तो हम गएगे बंदी अनों कक्षक बनेगा, रिनात्म गतिवे आपन, मतलब ये इसका अगर श्रंग आया, तो इस तरंग का क्या आया, तो इस तरंग का गर्थ आया, ऐसे मिला होगे, तो क्या होगा, रिनात्म गतिवे आपन, चोईस तो दोनों ही लेनी पड़ी कि दो कक्षक है तो दो तरीके से mix होंगे है ना श्रंग से श्रंग और श्रंग से गर्थ positive overlapping और negative overlapping ठीक है तो हम गएंगे अगर ऐसे mix हो गया तो दोनों नाविकों के मत्य electron गलत्व क्या होगा जादा हो इसको हम कहेंगे बंदी अनुकक्षक bonding molecular orbital बंदी अनुकक्षक और इसको हम लिख देंगे BMO है ना दोनों नाविकों के मध्य electron मिलने के chances क्या होगे तो हम गएंगे दोनों नाविकों के दूर है ना ये इसका नाभिक है ना तो इलेक्टरन मिलने के चांस से दूर है और इसका नाभिक वान लोगर ये है तो इससे दूर यहां इलेक्टरन मिलने के चांस सज़ाता है तो ये इसका है ABLO विप्रित बंदी अनो कक्षक जो में ट्रेंग की complicated होती है हम इलेक्टरन गनत्व दोनों नाभिकों के बीच में जाता है अब विप्रित कला में है तो ठीक है नाभिक इसको महलो इलेक्टरन गनत्व नाभिकों से दूर जाता है कितनी बात clear है है ना अब S और P मिला रहे हो तो मैंने आपको लास्टरन पर पढ़ाया भी था कि अगर as or P को mix करना है तो जिए से mix करना एस और पी बनेगा वह बंदी बनेगा विप्रित बंदी में बनेगा लेकिन कला की बात है Q. चिकर और आप जो पी लाए हो इसका भी क्या आएगा, प्लस आएगा, है न, तो भॉंग है यह तो भडियां यह तो धनात्म अतीवियापन है, है न, यह धनात्म अतीवियापन है, आपको गर नहीं बहना दाग्राम तो आप से फ्लिक दो कि यहाँ क्या होगा, यह तो मिक्स हो जाएगी यहां कम हो जाएगी है ना तो यह बनेगा बंदी अंकक्षक लेकिन बाइचांस वान लो रिणात्म गतिव्यापन करना पड़ा तो आप से नाम लिख दो कि अगर रिणात्म गतिव्यापन कैसे तो हम कहेंगे कि एसका प्लस इससा है ना लेकिन इसका जो है वो माइनस प्लस माइनस सिर्फ हमनी दर्शारे कला फेज श्रंग और गर्त दर्शारे और हम कुछ नया नहीं कर रहे है ना तो हम गएगे अच्छा ऐसा आया तो फिर दोनों नाविकों से दूर इलेक्ट्रॉन बना दो जो से पहला बना किसे पॉसीबल था क्या बुलते पी कक्शक है ना अब पी में भी देख दो तरह की अपर बड़े दिना एक तो हमने बड़ा था पी-पी समक्षिए थीक है पी-पी समक्षिए अब देखो मैंने लास्ट सुर्ण में पर सम्जा दिया था ऐस-पी अतिवियापन होता है एस एस अतिवियापन होता है अगर यह पाद है सिघ्मा बंद बनेगा इसमें कोई लड़ाई नहीं है और आपका सिघ्मा ही बनेगा ठीक है अप्पी पीसा मक्षिय तो यहां मेई समक्षिय में भी समान का लाम है ना मतलब आपकी यह तरंग आई प्लस माइनस और यह दूसरी तरंग आई प्लस माइनस तो यह दोनों मिक्स हो जाएगी ना तो हम रहेंगे यहां अगर यह धनात्म गतिवयापन है पॉजिटिव ओर लापिंग है तो वही इलेक्ट्रोन घनत तो यहां बीच में तो काफ़ी अच्छा कासा हो गया यहां कम और यहां कम ठीक है लेकिन अगर यह ऐसे आ एहां से क्या आता है माइनस आता है और प्लस आता है मतलब आपके पास क्या होई निगट्यव ओर्रापिक तो देखो बीच में मिलने के चांस में विम्युरं दैकिरेंगे इडिनले जाता याना यह ऐसे बनेगा एसे और इसकर यह ऐस् moltoय औंधा तयों बंदी अनुक अक्षक है bonding molecular orbital और यह क्या है विपरित बंदी अनुक अक्षक है anti-bonding molecular orbital सिग्माओं यहाँ बनना है सिग्माओं वहाँ पे भी बनना है आप वी बात समझ में अब अगर आपसे बात करें PP समपार्श्वी अतिवापन की को लेटरल ओवर्लापिंग है ना मतलब पीक अक्षक ऐसे साइड बाई साइड आ रहे एक बारतिव आपनों हो जिया को एक जिल अब पी बने तो अब यह गए विंके पास तो चॉइस ही क्या है संपार्श्वी है मतलब आपका एक पीक अक्षक ऐसे आया है और एक भीक अक्षक फिर ऐसे आया तो हम गएंगी ठीक है संपार्श्वीय पाई बनेगा है ना हमने एडिंग नहीं लिखा यहां पर पहले हम एडिंग लिए पीपी को लेटरल ओवर्लापिंग संपार्श्वीय ठीक है अब देखो संपार्श्वीय अतिव्यापन का रहेगा इसका रेजल्ट पाइबॉंड ही रहेगा बस फरक्तिक है तो भाई के देखो समान कलम ये प्लस ये माइनस और ये भी आया प्लस और याया माइनस तो यी मिक्स हो जाएंगे आरहाम से तो एलेक्ट्रान आपका यहां एलेक्ट्रॉन बैल क्या यहां यह एक बीच तल के उपर भी ज्यादा है, नीचे भी ज्यादा है, यह बीच में आपका एक या नोडल प्लेन, और हम कहेंगे यह आपका positive overlapping है, यहां मैं लेख दू, इनका धनात्मग अतिव्यापन है, positive अतिव्यापन, धनात्मग अतिव्यापन, ठीक है, है ना, तो इससे जो बंद इसको पाई से डिनोड कर लेंगे, लेकिन अब चॉइस दूसरी, मालो negative overlapping है, तो मालो एक पीक अक्षक तो तुम्हारा यह है, यह positive, यह negative, और दूसरा पीक अक्षक जो है, वो तुम्हारे पास यह है, negative और यह positive, अब क्या करोगे, है ना, इनका अतिव्यापन जो है, वो मै यह साथ, तो अब बताओ, तुम क्या करो, जो दोनों lobs है, इसको आप change कर दो, है ना, मतलब समझे, यह minus है, इसको यू बनाओ पहले, इसकी 4 lobs, इसको चोटा trick रखो, है ना, इसका एक, color अच्छा ले लगते, इसका trick रखो, चार lobs बना दो, एक, दो, तीन, चार, डंबल इधर, तो आपका अगर यह minus होगया, यह इधर चला गया, यह उधर चला जाएगा, ठीक है, similarly, यह उधर minus और यह plus, यह ऐसा हो जाएगा, तो shape बताना है, यह है, और answer देखो, कौन सा shape आएगा, यह आएगा, यह आएगा, तो तुम्हें बताना है, हाँ नेक्स वाल आएग यहांए में में को दो नोडल प्लेन मिल रहे है, वहाँ एक मिल रहा था, ऐसे बनाओ कि नाडल प्लेन किते मिलेंगे, दो मिलेंगे, है ना तो इस तल में लेक्ता होला, इस बैक्ता होला, तो बंद यहांपर पाई है, बंद वहाँ पी पाई है, क्लियर है, positive overlapping, negative overlapping, है ना, और जीरो और लेपिंग फिर फेजी यह बता दिया था मैंने आपको लास्ट रहन पर पी एक्स और पी आया तो फिर अतिवयापन कैसे होगा नहीं होगा ठेक है अब बेसिकली यह चीजे अमें मोटी में नहीं पढ़िए तो ठीक आपके सवाल बनते हैं आपके कॉंपटीशन बंदी अनुकक्षक ठीक है बंदी अनुकक्षक और दूसर आपके से विप्रित बंदी अनुकक्षक ठीक है बंदी अनुकक्षक ठीक है बंदी अनुकक्षक और विप्रित बंदी अनुकक्षक ठीक है बंदी अनुकक्षक ठीक है बंदी अनुकक्षक ठीक है बंदी अनु और यह हो जाएगा ABM, फरक क्या है, परमानु कक्षकों के मिलने से बनेगा, लेकिन यह कम मिलेगा जब परमानु कक्षकों का धनात्मक अतिव्यापन होता है, तो BMO का निर्मान कैसे होगा, positive overlapping of atomic orbital, परमानु कक्षकों के धनात्मक अतिव्यापन से, परमानु कक्षकों के धनात्मक अतिव्यापन से, क्या बनेगा, बंदियनु कक्षक बनेगा, यह कैसे बनेगा, तो हम कही हो positive, अगर इसका श्रंग अया, तो उसका घरत आना ची, तो यह जरूर बनेगा, लेकिन यह बनेगा, परमानु कक्षकों के धनात्मक अतिव्यापन से, ठीक है, negative overlapping of atomic orbital, है ना, मतलब, अगर आप BMO की बात करते हो, तो मुझे ऐसा लिखना चाहिए, साई स्क्वेर एबी इको अस्टो, दनात्मक अतिवापन मतलब, साई ए ब्लस साई बी, तरंगों के मिलने के बाद, स्क्वेर कर दो इसका, है ना, यहाँ क्या करना था, तो मैं कहूंगे, यहाँ साई स्टार एब, यह वहाँ पर भी है, लेकिन यह विपरित बन दी है, तो स्टार से दिखाया, तो हम गएंगे विरनात्मक कला, मिक्स तो भी होंगी, साई ए माइनस साई बी का हों स्क्वेर, ठीक है, अब इसको हम सिग्मा यां पाई से डिनोट करते हैं, सिग्मा बनेगा तो सिग्मा और पाई बंद बनेगा तो पाई, सिग्मा और पाई से डिनो को हम सिगमा स्टार और पाई स्टार से देनोट करते हैं अब बचये यह जादा स्टेवल हैँ वो कंसे बले तरंगों की समान कला में मिलने से बनता है यह ज़्यादा स्थाई बहां गया λέखिने वे यह कम स्थाइए अब तुम खुद सोचो स्थाइट और उर्जा में क्या रिलेशन है सोचो जो चीज आपके लिए ज्यादा स्थाइए मतलब उसकी उर्जा कम है और जो चीज कम स्थाइए मतलब उर्जा जादा है तो मुझे लेगना यह बंदि आनों कख्षक इनकी उर्जा कम होती है इनकी उर्जा कम होती है और इनकी उर्जा अधिक ठीक है उर्जा कम है उर्जा ज्यादा है अब दा कम हैं इलेक्ट्रों के बढ़ते करम में बढ़ते हैं जहता हैं अलुक अपड़ रोल के सापसे यह फिकाल गोई एलेक्ट्रुन पहले बंडी कर्ण में भी जाते हैं स्य पर केले BMO में भरते हैं अब जब बांडिंग पूरा भष़़जा आप फुल जगह नहीं तब तो बंदी में ना बीमो के बाद bonding molecular orbital के बाद भरने के बाद electron ABMO में भरते है यतनी बात clear है पहले electron को bonding में भर दो उसके बाद electron कहां भर दो anti-bonding molecular orbital में clear है? कोई दिकत नहीं है तक अब आपके पास आता है कि आप बंद क्रम से क्या सबस्ते है What do you understand by bond order? बंद क्रम क्या है? bond order से आप क्या समझते है बंद क्रम से आप क्या समझते है बंद क्रम तुम्हें पता है जैसे H2 जो तुमको H single bond H होता है O2 O double bond होता है F2 F single bond F होता है N2 N triple bond H होता है तो number of bonds तुम्हें पता है ना तो number of bonds को ही तो bond order बोलते है तो आपको बताना है किसी अनों में दो पर्मानों के मध्य, बंदों की संख्या, number of bonds, बंदों की संख्या को bond order कहते हैं, बंदों की संख्या को बंद क्रम कहते हैं, bond order कहते हैं, किसी अनों में दो पर्मानों के मध्य, बंदों की संख्या, अब बंद क्रम, और bonds की बात कर लेते हैं, बंद क्रम और number of bonds, मतलब अगर या मैं अनु की बात कर लेक्ते हैं, बंद क्रम और अनु की बात कर लेकते हैं, bonds की बीनी, molecule, या molecule की stability समझ लो, मान लोगर में कहूं कि यह ना मैंने calculation करी और बंद क्रम bond order zero है, मतलब बंदों की संख्यान जीरो है, मतलब बंध है ही नहीं, तो बहुत है ही नहीं, तो फिर अनु कैसे सोच रहो, अनु मतलब दो परमाणु जो बंदेवें, आप कहरें नहीं, बंद करम जीरो है, बंदेवें नहीं है, तो बंदेवें नहीं है, तो बंदेवें नहीं है, त तो अनों का अस्तित्व नहीं हो गाव अगर मैं तुम्हें को कि नहीं वह लोडर तो एक है मतलब सिंगल बॉटर दो है तो डॉल बएगिन को नहीं मुद्वर आधा आया आधा कैसे वह अधा बॉड़न है यह तो है यह नहीं जीरो कर दो एक कर दो बीच में क्या तो हम गए आधा मतलब अस्तित्वत तो होगा तभी तो आब बना है अस्तित्वत तो होगा परंतु आस्थाई एग्जिस्ट अट उन्स्टेबल गॉंड और आधा जाए आएगा भी तो माने पास तो वो चीजंज सेबले अदा बॉई किसे बनेगा हैना तो इक्जिस्ट बीच में जा बंद करम दो तो तुम गोंगे चाहँ दो मतलब डबल गॉंड ने क्या दिक्त है और अगर बंद करम तीन आया तो हम कहेंगे ट्रिपल वांड है दो परमानों के मद्य सिंगल बॉंड डबल बॉंड ट्रिपल वांड है ना एकल बंद बंद करम एक, दो, टबल बॉन्ड, तीन, ट्रिबल बॉन्ड, इतनी बात क्लियर है, कोई दिकत नहीं है, ठीके, अब बंद करम ज्याद कैसे करेंगे, हम कैसे फाइंड करेंगे, हमें कैसे पता, अंसर 0 है, 1 है, 2 है, है ना, तो देखो, बंद करम का फॉर्मला, बंद करम NB-NB, NB मतलब, number of electrons in bonding molecular orbital, बंदी आनुकक्षक में, electrons की संख्या, ठीक है, बंदी आनुकक्षक में, electrons की संख्या, और NB, विपरित बंदी आनों कक्षक में एंटी वांडिंग है ना ABMO बंदी मतलब BMO BMO में किते इलेक्टरोंस है यहाँ ABMO विपरित बंदी आनों कक्षक में इलेक्टरोंस की संख्या ABMO में किते इलेक्टरों है BMO में किते इलेक्टरों है ABMO में किते हैं, लेक्टरों होने, है ना, दो लोंगो माइनस करके 2 से डिवाइट कर तो, हाफ NB माइनस N A, कोई दिकत नहीं है, ठीके, अब हम कहीं हो कि चालो, मान लेते हैं, अब मुझे एक चीज बताओ, बंद करम, किन किन बातों पर डिपेंड करें, बंद करम जादा होगा तो, मतलब बंद करम एक, दो, तीन, एक मतलब सिंगल बॉन, दो मतलब डबल बॉन, तीन मतलब ट्रिपल बॉन, सिंगल, डबल, ट्रिपल, तो एक बॉन को तो जोर आएगा, डबल में जादा आएगा, ट्रिफल मौर जयादा आएगा तो जितना जादा बंद क्रम वनू का स्थाइत्व ज्यादा favorite ना? या मैं कहे दू व्योजन उर्जा ज़्यादाए governance छोड़ो फिल फिल व्योजन उर्जा की बात करो तो बंध व्योजन उर्जा ज़दा तो आपको बताना है, बंद करम समानुपाती वियोजन उर्जा, है ना, greater number of bonds, greater than number of bonds, greater will be bond dissociation energy, बंद करम का मान जित्ता जादा होगा, इसको तोड़ने के लिए खर्चा होता जादा, अब, bond length की बात करूँ न, अगर मैं तुमें कहूं, कि बंद लंबाई की को information देओ, बंद bond के लिए, तुमें बताना है, बंद करम, बंद लंबाई के क्या हैगा, इनवर्सली प्रपोर्शन, जैसे जैसे बंदों की संख्या बढ़ेगी, बंद लंबाई क्या हो जाएगी, तो यह bond length काम हो जाएगा, वियोजन उर्जा बढ़ जाईग, ठीक है, संकरन, तो सिंगल bond का double one का triple one का आपको पता ही है है ना लेकिन संक्रण हम छोड़ देते क्योंकि हम आप अपन की बात कर रहें ऐसे यहां तक कोई दिकत नहीं है clear है अब आप से कहा जाए कि अनुकक्षक चित्र बनाओ ठीक है माल आप से वेने का कि एक्जाम्पल वन हम डिस्कस करते हैं एच्टु का अनुकक्षक चित्र मॉलिकिलर औरबटल डाइगराम ओफ हाइड्रोजन अनुकक्षक चित्र मॉलिकिलर औरबटल डाइगराम ओफ हिच्टू तो सबसे पहला काम करो कि h2 मतलब उसको split करो है ना यह की परमाणू बनाओ तो h और h H2 के परमाणू बनाओ तो H अब H मतलब 1 is 1 फिर H मतलब तो हम कहेंगे 1 is 1 ठीक है परमाणू कर बनाओ तो हम कहेंगे देखो यह H यह 1 is और यहां पे भी क्या है 1 is ठीक है हम यहां H की बात कर रहे है यहां पे भी हम H की बात कर रहे है यह परमानुकक्षक है परमानुकक्षकों के मिलने से अनुकक्षक बनता है तो 1s 1s मिलेगा तो देखो सबसे पहले नीचे बनेगा सिग्मा वनेस है ना और उपर क्या बनेगा सिगा स्टारएश कोई सबसे इसको सिग्हा स्टार से है ना तो सिग्मと思います लेलिगा तक कि समस्टीव्धिया बन से它ई की इंप्रएटिया थी जाती तो यहां अब इसकी कम है इसकी जादा है अब आप फिल करो तो देखो अगर मुझे लेक्ट्रोन करना है तो मैं दो कि यहां तो वन इस वन यहां पे भी एक एलेक्ट्रोन है यहां पे भी अब तुम जाओ दे अविप्रित दिश्चा में बना दो क्योंकि अतिवापन का नियम था कि वहीं अब दो परमानों कक्षक मिक्स हो गए बंदी बन गया नियम तो हमें आपके हंस्टूली लगाना था तो हूंगे दो एलेक्ट्रोन है पहला भर दो क्लॉक्वाइस उपर जब तक नहीं जाएगा जब तक यहां कमूर्जवाला पूरा नहीं भरेगा तो यह एंटी क्लॉक् तो भी आपको मैंने बंड ओर्टर का फॉर्मुला बताया था बंद ग्रम का फॉर्मुला क्या था हाफ एन भी माइनस एनि है ना बंडिंग में एलेक्ट्रोन माइनस एंटी बंडिंग में एलेक्ट्रोन है दो एंटी बंडिंग में किता है जीरो तो मैं कहूंगी हाफ Anti-bonding में 0, 2-0, 1. ठीके, तो मैं गोँगी, bond order दो 1 आया, अतहा, H2 में, क्या होगा? तो मैं गोँगी, H2 में, H single bond H होगा, क्या ही टेंशन है, hydrogen, hydrogen की बीज़ा, single bond होगा, ठीके, अब आप से, इसके बारे में बहुत सारी चीजे पूछ ले, क्या है, है ना, इसे को कॉपी कर ले दियो में, माल इसके बारे में आप से जानका, तोड़ी ज़्यादा ही मांगे, के टीके, आप ने ये, अणू बख्षा को गर तो बता दिया, और information ले, तो आप से कहा है, आप से कहा है, आप ऐसा करो, इसका, इलेक्ट्रोनी विन्यास बताओ, यह तो परमाणू ही, परमाणू है, भीच वाला अणू है एच टू, यह है, यह है, भीच वाला क्या है, एच टू, तो आप ऐसा करो, इलेक्ट्रोनी विन्यास बताओ अणू का, अणू का, अणू का, अब यहां मुझे लग रहा है कि सीगमा पहला ऑर्मिटल कौन से सिगमा और सिगमा वन इस वे टीट एलेक्ट्रॉन हें दो और सिगमा स्टार वन इस तो यह व्ट खाली पड़ा है तो जो तो यह टो का एलेक्ट्रॉन यह वन्याज है एच का नहीं पूछ रहे हो एच्टू अनू का इलेक्ट्रोन ने विन्यास बताओ, तो सिग्मा वर निस टू, सिग्मा स्टार वर निस जीरो, नहीं भी लिखोता चलेगा इसको लेक्टू, अब होगे अच्छा ठीक आपने इतना बता दिया, आप ऐसा करो, मैगनेटिक नेचर, चुम्ब की प्रकरती ब है ना, हीड्रोजन जो है, वो आपका डाया मैगनेटिक, प्रती चुम्ब की बल रिखाओं को प्रती कर्शित करेगा, डाया मैगनेटिक होगा, डाया मतलब दो-दो एलेक्ट्रोन है, तो अनपेट तो नहीं है, तो एलेक्ट्रोन है, ऐसे, आगे बास समझें, अब हो तु प्लस और H2 माइनस को डिस्कस कर, ठीक है, H2 प्लस और H2 माइनस, इसका अनुगक्षक चित्र बनाओ, है ना, फिर इनकी स्टेबिलिटी भी बताओ, ठीक है, तो पहले हम H2 प्लस को डिस्कस कर लेते हैं, तो देखो, H2 ब्लस मतलब, 1 तो ह है, पहले इसको स्प्लेट करो, उसके आयनस में, 1 H प्लस है, 1 H और 1 H प्लस है, H2 प्लस है, H2 प्लस है, H2 मतलब, 1 H और 1 H प्लस, components पे तो तो H मतलब 1 इस 1 और H प्लस मतलब 1 इस 0 तो ठीक है यह एक लेक्ट्रो रख रहा है यह 0 रख रहा है अब अगर मुझे फैल करना है तो मैं गाओंगे ठीक है पहीं एक तो यह 1 इस यह भी 1 इस है ना और एंगे अनुगक्षक बनाने है तो यह बनाएगा पहले बंदी सिग्मा वन इस यह बनाएगा विप्रित बंदी सिग्मा स्टार वन इस और यहां मुझे लिखना था एनरजी उड़ जाओ ठीक है अब मुझे पता है एक हैच बान लेती हूँ एक हैच प्लस बान लेती हूँ और बीच वाला जो है वो हैच टू प्लस हो जाएगा ठीक है प्लस का अगर में बॉंड और निकालने बैठो तो मुझे लग रहा है हाफ बंदी में किता है एक एंटी बंडिंग में किता है जीरो तो हाफ आएगा तो बंद करम आधा तो मैंने आपको सिखाय था बंद करम आधा मतलब exist क्योंकि आया है फॉन बंड एकसे बट नोट sometimes और गहाब होगा मैं लेंड शकाम का था स्टे फैंवल नहीं है एकसे इस बट नोट स्टेव ठीक है कि, तो विच्च टू लाइन इस walk तो हम वह एंगे H, H- तो H मतलब 1 is 1 और H- मतलब एक एक एक्स्ट्रोन एक्स्ट्रोन लाया हो H- एक एक्स्ट्रोन है ना 1 is 2 पहले इसके ट्रकोड़ों में तोड़ों तो इस अबसे इसी प्रोसेस है H2- कैसे बनना होगा? H के पास H- मेरे पास तो 2 एक्स्ट्रोन है अब बना तो तुम कहोगे ठीक है 1 is 1 is मिलेंगे तो दो ही पॉसिबिलीटी है एक बंदी और एक विपरत बंदी ठीक है तो यह सिग्मा 1 is और यहां हमारा आजाएगा सिग्मा स्टार 1 is यहां पर आजाएगा एनरजी अब तो हमारे पास यहां एक एक एलेक्ट्रोन है यहां हमारे पास दो एलेक्ट्रोन है अगर यह एच माल लेती हूँ तो यह एच माल लेती हूँ टोटल एलेक्रोन की संख्या तीन है अब टोटल एलेक्रोन तीन है तो देखो यहां दो भर दो इँचे 2 ऊपर 1 बंद क्रम निकाल है यह निकाल टुबॉलौ तो हाफ बंदी कहते है डो बुपरिद बंदी कहता है एक टोडल 3 कैसा यह समिच मेंभी में 1110 तो दोबर्दी है जेगे कदम होगी अब उपर बढ़ दो नियम तो ओर जा बढ़ते गर measure तो फुल होगा ना, S की तो capacity 2 electron की होती ही, S2 होता है ना, तो फुल कर दिया ता, उपर तो जा नहीं पड़ेगा, तो बंदी में 2 होती है, विपरित बंदी में 1 है, यहां बंदी में 1 था, विपरित बंदी में था ही नहीं, ठीक है, एक्जस्स तो करेगा, बट स्टेवल नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, तो हम करीभी क्या लेंगे इसमें, ठीक है, अब तुम से कहें कि नहीं, आप तो ऐसा करो, H2, H2+, और H2- में, स्टेबिलिटी ओर्डर बताओ, है ना, आपने 3 चीजे पड़ी, तो हम गएंगे हाँ, हमने H2 पड़ा, H2+, भी पड़ा, और H2- भी पड़ा, इनका स्टेबिलिटी ओर्डर बताओ, स्थाइत्व खराब, H2, H2+, और H2- का स्टेबिलिटी ओर्डर समझाओ, तो हम गएंगे देखो, H2 में तो बॉन ओर्डर एक आया, यहां बॉन ओर्डर किता था, एक, H2+, में बॉन ओर्डर हाफ है, हाफ है, और H2- में भी, बॉन ओर्डर तो हाफ ही है, है ना, लेकिन यहां इलेक्ट्रोन जो था, वो बॉन्डिंग में था, BMO में था electron और यहाँ तो यहाँ electron ही BMO में था के नहीं? बोलो, अभी तो बड़ा था, देखो H2 plus में आखरी electron का है तो तुम कोगे bonding में, sigma में और H2 minus में आखरी electron का है sigma star में, anti-bonding तो stable क्या था? bonding stable था, anti-bonding आपने पड़ा था, कम stable है तो हम गेंगे, चलो, बात तो समझ में आ रही है यहाँ आखरी electron BMO में है यहाँ ABMO में तो यह चीज़ हमें कहीं खटकरी है तो यह less stable, comparatively है तो दोन ही आइस्थाई है तो दोनो ही आइस्थाई, लिकिन ज्यादा आस्थाई बही क्या बोलो, यह भी गरीब है, यह भी गरीब है वो ज्यादा गरीब कोन है, ज्यादा गरीब, compare तो गरी सकता है तो बस वो comparison है unstable थो दोन ही है, रहना तो इसको भी नहीं है इसको भी नहीं है, बट ज्यादा unstable कोन है ऐसी, तो हम गए अच्छा stability order बताएं तो H2 दो ठीक है फिर H2 दो एक्सिस करता ही है सिंगल बॉर्ड लेके फिर हम गहें है H2 प्लस और तो हम गहें है H2 माइनस क्लियर है इती बत समझ में आगी ठीज तो नहीं है धीरे करके देख ले ना है ना क्योंकि M.O.T वैसे भी दो पार्ट में खरतम होगा अब यहां चलगे तो मुझे लग रहा थीन पार्ट चलेगे ठीक है यहां तक क्लियर है हब हम आगे बढटتे हुलियं 2 का तो आप मॉलेकिलर और्बियूर्ड डाइग्राम औफ हुलियं मतलब भी 1 is 2 1 is 2 1 is 2 मतलब यह आपका हो गया 1 is यह भी हो गया 1 is है ना यह आपका helium है यह भी helium है अब आपका ओगे एक तो बंदी है एक परित बंदी है तो यह तो है sigma 1 is यह है sigma star 1 is और यहाँ हम बना लेते है energy ठीक है आपके यहाँ दो electron है यहाँ भी धो electron है total केते दो यह मंद्टान है तो बर दो चार electron है अब चार electron है तो आपको electron filling तो सिखाई थी ना यहाँ दो बर दो अब जगे यह नहीं तो भी यहा दो बर दो पस क्याही थे तकलिफे बंद गरम निकालो ठीक है फॉर्मुला यहां दे, हाव NB- है नहीं, बंदी के एलेक्ट्रॉन, माइनस विपरत बंदी के एलेक्ट्रॉन, तो बंदी में किते एलेक्ट्रॉन है, दो, विपरत बंदी में भी किते हैं, दो, तो हाव 2-2, आंसर किता आएगा, 0, तो 0 मतलब तो not exist, बने गई नहीं, है ना तो हम गएंगे, हाँ बात तो सही, बंद क्रम ही 0 है, है ना, तो चूंकि हीलियम 2, ही 2, है ना, आमें बोलने मी नहीं आता ही, ही 2 को कि काम ही नहीं पड़ता, है नहीं तो बात ही क्या करें, तो हम गएंगे, हीलियम 2 है तो है ना, तो हीलियम 2 में बंद क्रम, 0 है, हीलियम 2 म इसका अस्तित्व नहीं होता है लोई, नोँ की बना दूल लगी हाँ ठीके लाई टू का अणु कक्षक चित्र Molecular Orbiter Diagram of Lithium 2 ठीक है तो मैं दुमें मैं लिखा था इसके टुकडे करूँ Lithium 2 मतलब तो हम गएंगे Lithium और Lithium Lithium मतलब 1 is 2, 2 is 1 फिर Lithium मतलब 1 is 2, 2 is 1 अब यह क्या कहना चाहरा है कि मैं अगर 1 is 2, 1 is 2 है न और भाइतम कुछ 2 is है भाइतम कोशक भी मिक्स होंगे अड़ों काखण सभी आरवरा का पूरा परिमानों के सारे करखख है पूरा जिसनी मिलब लोफ शादी होती है तो अपन के था शालीаз तो मिलना पड़ता है पूरी आपूरी नहीं डड़का बिढ़ काड़ी हो कि जादी है? हाई हाई पूरी 54 जहता है? त्थे ज directions है, वह इस को माम और सी को बोलति है? हाई हाटनी, क्योंकि बोलति है टो जरी अ करन rumors को आपूरा के लेना देना है कम्प्लीट मिक्स होगा, तो 1 is 1 is mix होगा, लेकिन आम बना नहीं रहे हैं, क्यों बना है, ठीक है न, mix होगा, आम पढ़ दो लिया, 1 is 2 bonding, 1 is 2 bonding, 1 is 2 bonding, आम बना चाहो तो बना सकते हो, ठीक है, तो यह लीथियम है, यह लीथियम है, और बीच में लीथियम 2 है, टॉम दिखाने म यह लीथियम 2 है, ठीक है, तो बहुं गएगे यहा, यह सिगमा 2 है, और यह आजाओ, तो यह सिगमा स्टार 2 है, है न, और साइड में आपको पता ही, आपको एनरजी लिखना है, तो इस इस एनरजी, ठीक है, ठीक है, ना लीथियम 1 is 2, 2 is 1, तो यह 1 is 2, and this is 2 is 1, अगें 1 is 2 1 is 2, 1 is 2 लिखा है, तो पता ही, बंदी में भी दो जाएंगे, विपरित बंदी में भी दो जाएंगे, ठीक है न, कहीं मतलब हो, है न, और यहाँ देखो, दो इलेक्टरॉन है, तो पहला क्लॉक्वाइस, दो स्टेंटी क्लॉक्वाइस, फिल हो गया, आगे जाता अपर दो बंदी माइनस विपरित बंदी, अब फिर तुम चाहो तो इसके बंदी के दो गिन लो और इसके दो गिन लो चार और विपरित बंदी में इसके दो गिन लो यहां तो हैं और यहां फिर छोड़ो बैए इधर भी दो बढ़ाया, मतलब अगर मैं कहूं कि ऐसे करो 100-100 फिर मे तो आंसर तो सेमी रहेगा ना, यह मैं कहूं 10-6, फिर मैं इधर 2 बढ़ा दो, 12 और इधर भी 2 बढ़ादो, 8 कर दो, 6 का-8 कर दो, 10 का, 12 कर दिया, 6 का, 8 कर दिया, तो भाई, 10-6 भी 4 होता है, और 6-6 भी 4 होता है, तो क्या ही मतलब है, तो इनको आपस मी गांजल गर दो, ब लेकिन आप देखाना आस्तित्व नहीं है bond order zero, मतलब no existence. तो जो चीज ही नी उसकी क्या बात करो? हो तो बाती करो, ना? है ना? तो ही नी ना? तो जो ही नी उसका क्या magnetic nature? है ना? होता तो कैसा होता, तुम होती तो ऐसा होता, तुम होती तो ऐसा होता, तुम होती तो ऐसा होता, तुम ही नी? तो बात ही खत्म होगी, है ना, तो होगे कि नहीं है, है ना, अब पूछे तो, इतने तो स्मार्ट हो, तो बनाई सकते हो, ठीके, नाओ, ये भी हो गया, चलो, लाई सिंग्नल बॉर्ण, लाई होगा, अब अगर मैं आप से कहोंगे, नहीं, इलेक्ट्रोनिक कन्फिग्रेशन की बात करो, इलेक्ट्रोन ये विन्यास की बात करो, अब यहाँ भी देखो, मुझे दर चीज़ क्या है, है ना, तुम कहोगे, सिगमा वन इस टू, सिगमा स्टार वन इस टू, सिगमा वन इस टू, सिगमा स्टार वन इस टू, और सिगमा टू एस, किते एलेक्ट्रोन है, स प्राप चाहो तो लिख दू Sigma स्टार 2A0 नहीं है को लिखना ठीकेश अब देखो सिख मंधिस टूर सिगास्टारएश्ट स्टार मलग आपने पहला रहा न भदर यपे ला कोर्श कंप्लीट कर लिया तो पहला कोर allora वद Esta होता है तो हुझाह हमारी में सका बंदी भी फुल है और विपरित बंदी फुल है अगर बोर्स मोडल पे हो तो न ब्राबर वन क्या था k कोश था के अलेमें था परमाणूस राशन पणा था न बराबर वन क्या था k था तो आप इसको ऐसे भी लिख सकती हो kk KK मतलब पहला गोश पूरा है, बंदी भी पूरा है और विपृत बंदी भी पूरा है ठीक है KK और इसके बाद आप लिख दो Sigma to West समझे, KK मतलब N बरावर 1 तो N बरावर 1 में 1S ही होता है तो 1S मेरा बंदी भी फुल है विपृत बंदी भी फुल है तो दो बार लिखेंगे, KK Sigma to West अब उलेक्ट्रोनिक, सारी चुम्ब की प्रकृति बताओ Magnetic Nature तो बई, Magnetic Nature क्या बताओ तुम खुद सोचो सोचो चुम्ब की प्रकृति क्या है, मुझे तो अभी तक कोई AUB में इलेक्ट्रोन मिला ही नहीं अनपेर्ड ही मिले तो अगर मुझे कोई अनपेर्ड मिला ही नहीं तो मैं कहूंगी चुम्ब की बल रिखाओं को प्रती कर्शित करें प्रती चुम्ब की तो M.O.T. आपके Lithium 2 का भी इसे बताती है लाई टू होगा यहां बिल्कुल होगा इस तरी कैसे होगा ठीके अब ऐसे तो तुम B.E.2 भी बना सकते हो तो बनाने में सारे बनाओ बच्चे आपका फड़ा प्रक्टस बनेंगा हाथ बैठे का Chemistry में थोड़ा सब्जेक्ट से प्यार होने लगे गा सब्जेक्ट में इंट्रिस्ट आएगा कि हाँ यह साही के सिंपल चीजे में तो यह बना सकता हूं चुटकियों में है ना तो B.E.2 का अनुकक्षक्चित्र होमवर्क है वह नहीं बताऊंगी होमवर्क है करके आना ठीक है चेक करना तुम्हारे पस बॉंड ओर्डर जीरो आना चीए दो क्यों लिखा है वही बॉंड ओर्डर जीरो आना चीए बेरिलियम 2 में बॉंड ओर्डर अनुकक्षक्चित्र जीरो आएगा बे-2 बेरियलियम वरोन नहीं कह रहे हो है ना अब पी में कैसे मिक्सिंग होगी टूपी-टूपी मिक्स करेंगे क्या होगा तो अभी तो आने वाली सब्सक्राइब कर दीजिए और हजार से ज्यादा वीडियो चैनल के विलेबल है तो सब्सक्राइब करना बनता है कहीं ज्यादे पर दो चार दस पंदरा वीडियो एकाम का नहीं है तो इसो कि लेकिन जब तक चैमिस्ट्री रहेगी इसपजीजी काम आईगी आप मालूब सब्सक्राइब कर देना और पढ़ते रहेए कीप प्रैक्टिसिंग कीप शाइनिंग आइड बाई